Hello friends, welcome to my channel Home Science Let's Crack It. Here I am Doctor Vandana Gupta और यहाँ पर हम आज जो पढ़ाने वाले हैं टॉपिक्स उसका नाम है Indian Council of Medical Research 2017 के द्वारा जो दिया गया FOOD GROUPS है यानी कि खाद्य समूह है वो हम डिस्कस करेंगे, जो कि आपका नया खाद्य ग्रुप है। इसके पहले इन्होंने पाँच खाद्य समूह के बारे में बताया हुआ था जो कि हम पढ़ चुके हैं, पूरे डिटेल में पढ़ चुके हैं और उसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स उसके अंदर भी हम लोग कवर कर चुके हैं, जैसे कि आपका पिगमेंट्स है, फ्लेवर कंपाउंड्स है और एसिड है और बहुत सारी एंजाइम्स हैं। ये सारी चीज़ें हम जो है पढ़ा चुके हैं, यानी कि आपके साथ वीडियो शेयर कर चुके हैं। अगर आपने वीडियोस नहीं देखे हैं देन आप जो है ये सारे वीडियोस देख लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें जो सारे खाद्य समूह में जो पोषक तत्व पाए जाते हैं उसके बारे में हमने डिस्कस किया हुआ है। अभी हम जो इस खाद्य समूह में डिस्कस करेंगे, जो नया वाला खाद्य समूह है, तो उसमें उन्होंने कितने कैटेगरी में इसको डिवाइड किया हुआ है और उसके अंदर कौन-कौन से खाद्य पदार्थ आते हैं वो हम आज डिस्कस करेंगे। लेकिन इसके अंदर जो चीजें हैं जो कि हम पहले पढ़ा चुके हैं, जैसे कि मान लीजिए अब जिस खाद्य समूह में हरी सब्जियां आएगा या फिर जो अन्य सब्जियां हैं या फिर फल हैं या फिर अनाज हैं, तो वो सारे खाद्य पदार्थ तो वही हैं, बस केवल इन्होंने क्या किया है, जो कैटेगराइज किया हुआ है उसको चेंज कर दिया है। तो कैटेगराइजेशन इनका यानी कि जो वर्गीकरण है वो डिफरेंट कर दिया है इन्होंने, और कुछ चीजों, कुछ खाद्य पदार्थों को जो है अलग कर दिया है, उनको दूसरे खाद्य समूह में डाल दिया है। तो ये चेंजेस इन्होंने किए हुए हैं जो कि अभी हम पढ़ रहे हैं। तो हम बस खाली इतना पढ़ेंगे कि इन्होंने कितने खाद्य समूह में इसको वर्गीकृत किया हुआ है और उसमें कौन-कौन से खाद्य पदार्थ आएंगे। अब जो इसके अंदर पोषक तत्व हैं और जो भी कैलोरी, प्रोटीन, ये सारी चीजें हैं, उसके बाद अलावा जो वर्णक, एंजाइम्स, अम्ल, ये सारी चीजें वो हम पहले भी पढ़ा चुके हैं, वही सारी चीजें इसमें भी रहेंगी। तो अगर आपने इसको नहीं पढ़ा हुआ है, अभी तक नहीं मेरा वीडियोस देखा है, देन आप जो है प्रीवियस वीडियोस देख लीजिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। बहुत ही अच्छे से हमने समझाने की कोशिश की है, बहुत ही ईजी लैंग्वेज में, कि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं आज का जो टॉपिक है। और हाँ, एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक्स हम आपको पढ़ा रहे हैं वो सब कुछ आप तक पहुंचता रहे, आप तक नोटिफिकेशन पहुंचता रहे, जिससे कि आपका कोई भी टॉपिक ना छूटे और आप एग्जाम को अच्छे से क्वालिफाई कर लो, कोई भी क्वेश्चन आपसे ना छूटे। तो इसके लिए आपको सारे वीडियोस देखने पड़ेंगे हमारे, और उसको लाइक भी जरूर करिए अगर आपको समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है हमारा वीडियोस, और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर जरूर करिए। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं खाद्य समूह के बारे में कि इन्होंने कितने खाद्य समूह में डिवाइड किया हुआ है। तो सबसे पहले चलिए बात करते हैं खाद्य समूह की। तो जो आईसीएमआर ने डिवाइड किया हुआ है उसमें पहला है आपका, इन्होंने चार खाद्य समूह में डिवाइड किया हुआ है, फोर FOOD GROUPS में, फोर FOOD GROUPS में इन्होंने डिवाइड किया हुआ है। ठीक है, खाद्य समूह FOOD GROUPS वैसे सभी लोग जानते हैं। तो पहला है, पहले जो खाद्य समूह है उसमें आ जाएगा आपका अनाज, मोटा अनाज। आप इसको कंपेयर भी कर सकते हो, जो पांच खाद्य समूह है वो भी हमने पढ़ा दिया है आपको, तो उससे आप इसको कंपेयर कर सकते हो, आपको पता चल जाएगा कि क्या डिफरेंस है। अनाज, मोटा अनाज और दालें। अब जैसा कि आपने अगर जो इन्होंने जो पहला खा, इसके पहले जो खाद्य समूह दिया हुआ है जिसमें पांच चीजें आती हैं, तो उसमें आपने देखा होगा कि जो दाल है वो इस खाद्य समूह में नहीं था। ठीक है, वो दूसरे वाले खाद्य समूह में उन्होंने किया हुआ था जो पहले इसके पहले FOOD GROUPS था, लेकिन इस वाले FOOD GROUP में इन्होंने दाल को पहले वाले खाद्य समूह में ही ऐड कर दिया है। ठीक है, अनाज और मोटा अनाज तो था ही। इंग्लिश में भी मैं इसको लिख देती हूँ, सीरियल्स, मिलेट्स एंड पल्सेस। ठीक है, अब आता है दूसरा खाद्य समूह जिसमें कि फल और सब्जियां आ जाती हैं, फल और सब्जियां आ जाती हैं इसमें, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। ठीक है, अब इसमें जो फल और सब्जियां हैं इसमें भी आपकी हरी पत्तेदार सब्जियां आ जाएंगी, हरी पत्तेदार सब्जियां, और दूसरी आपकी आएगी आ जाएंगी इसमें अन्य सब्जियां। और जो पहले सब्जियों में था उसमें इन्होंने तीन में डिवाइड किया हुआ था आपका। एक तो पहला हरी पत्तेदार सब्जियां थी और दूसरा था आपका जिसमें कि रूट्स और ट्यूबर्स सब्जियां थी, यानी कि जो जड़ और तने से सब्जियां प्राप्त होती हैं वो सब्जियां थी। उसके बाद में इन्होंने अन्य सब्जियां रखा था, यानी कि सब्जियों को तीन में डिवाइड किया हुआ था। जबकि इस वाले खाद्य समूह में इन्होंने दो में डिवाइड किया हुआ है, एक तो हरी पत्तेदार सब्जियां और दूसरे में अन्य सब्जियां आ जाएंगी आपकी, और तीसरा है फल। ठीक है, तो फल और सब्जियां ये तो पहले वाले में भी था। अब बात करते हैं तीसरे खाद्य समूह की, तो इसमें आ जाता है दूध और दूध और दुग्ध उत्पाद, दूध और दुग्ध उत्पाद, इसी में आपका अंडा भी आ जाएगा, अंडा हो गया, मांस और मछली। स्पेसिफाई कर दिया है इन्होंने, वैसे तो उसमें भी था आपका मिल्क एंड मीट प्रोडक्ट। चलिए, milk, milk product, products, egg, meat and fish. ठीक है, तो ये आपके तीसरा खाद्य समूह आ गया। अब इसके अंदर आप देख ही सकते हो कि इन्होंने स्पेसिफाई पहले से कर दिया कि आपके दूध आ जाएँगे, दूध से बने हुए खाद्य पदार्थ आ जाएँगे, अंडा आएगा, मांस आ जाएगी और मछली, ये सारी चीजें इसमें आ जाएँगी। फिर उसके बाद में जो चौथा खाद्य समूह है इनका, वो है तेल और वसा, तेल और वसा, नट्स और तिलहन। ठीक है, तिलहन इंग्लिश में भी यहाँ लिख देती हूँ, oil and fat, nuts and oil seed. ठीक है, अब जो ये तिलहन है यहाँ पर इन्होंने चौथे खाद्य समूह में जो ऐड किया हुआ है तो वो आपका दाल में ही था, दालें थी, दलहन थी और तिलहन था। अब इन्होंने दाल को पहले वाले खाद्य समूह में डाल दिया और तिलहन को तेल और वसा में डाल दिया है। तो इस तरीके से जो आपका एक खाद्य ग्रुप था उसको मर्ज कर दिया इन्होंने, दाल वाला जो था उसमें इन्होंने उसको मर्ज कर दिया और इसको जो है पहले और चौथे में इसको एडजस्ट कर दिया है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि इसमें जो डिफरेंस आया है, पहले पाँच खाद्य समूह था, अब चार खाद्य समूह है और इसमें जो डिफरेंस है वो हमने आपको बता दिया है। तो इसको आप ध्यान में रखो क्योंकि अब जो क्वेश्चन आएँगे वो आपके इसी खाद्य समूह से आएँगे। ठीक है, तो ये चीजें आपको याद रखनी है। और जो भी इसमें पोषक तत्व हैं या भी और जो चीजें हमने पहले खाद्य समूह में पढ़ाई हुई हैं वो सब कुछ आपका एज सच वही रहेगा, क्योंकि पोषक तत्व तो नहीं बदलेंगे, वो वैसे ही रहेंगे, बस केवल इन्होंने जो वर्गीकरण है वो बस केवल चेंज कर दिया है। चलिए, तो ये हो गया। अब इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है, नेक्स्ट टॉपिक रहेगा हमारा कि आ, अनाज जो हम डाइट प्लान करते हैं, आहार योजना के बारे में जो है हमें पढ़ना है, ये हमारा टॉपिक है। तो आहार योजना में सबसे पहले हम पढ़ेंगे, डाइट प्लान तो हम पढ़ेंगे ही कि कैसे हम डाइट प्लान करते हैं, उसका स्टेप बाय स्टेप हम उसको पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले आहार तैयार करने के जो सिद्धांत हैं, यानी कि जब भी कोई भी आहार तैयार करना है, चाहे वो आपके घर में हो, चाहे वो आपके किसी भी रेस्टोरेंट या फिर हो, तो फिर वहां पर हमें उसको ध्यान में रख करके आहार तैयार करते समय कौन-कौन से सिद्धांत फॉलो करने चाहिए, वो चीजें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। स्पेशली ये आपके फैमिली के लिए है कि फैमिली में जो आहार तैयार करने के कौन-कौन से सिद्धांत हैं, यानी कि आहार तैयार करते समय क्या-क्या चीजें हमें ध्यान में रखनी चाहिए। आहार तैयार करने के सिद्धांत, जिसे हम कह सकते हैं principles of principles of diet planning, ठीक है, ये हम कह सकते हैं। चलिए तो अब देखते हैं इसमें कौन-कौन से स्टेप हैं, क्या-क्या चीजें बताई गई हैं, कौन-कौन से सिद्धांत हैं। जब भी हम कोई आहार तैयार करते हैं तो क्या-क्या चीजें हमें ध्यान में रखनी है। तो पहला है आपका कि पोषक तत्वों की आवश्यकता को पूरा करना। सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज है कि पोषक तत्वों की आवश्यकता को पूरा करना, आवश्यकता को पूरा करना, ठीक है। तो ये तो पहला सिद्धांत हो गया कि जो भी पोषक तत्व की आवश्यकता है, नीड है, वो जो भी हम आहार तैयार कर रहे हैं उस आहार से जो भी न्यूट्रिएंट्स मिल रहे हैं वो हमारे नीड को फुलफिल करने वाले होने चाहिए। ये हो गया। उसके बाद में दूसरा प्रिंसिपल है कि परिवार की आवश्यकता के अनुसार आहार होना चाहिए, यानी कि परिवार में जितने भी लोग हैं उनकी आवश्यकताओं को, उनकी नीड्स को ध्यान में रखते हुए आहार तैयार करना चाहिए। क्योंकि अब घर में आ, कोई बच्चे होंगे, बुजुर्ग होंगे, एडल्ट होंगे, एडोलसेंस होंगे, तो इन सबको ध्यान में रखते हुए आहार को तैयार करना चाहिए, जिससे कि उनकी जो न्यूट्रिएंट्स की नीड है वो फुलफिल हो सके। उसके बाद में ऐस आहार जब आप तैयार कर रहे हो तो उस समय वो आहार जो है आपके समय और ऊर्जा दोनों की बचत करने वाला होना चाहिए। ये चीज ध्यान रखना चाहिए, समय की भी बचत हो और ऊर्जा की भी बचत हो। उसके अलावा आर्थिक बचत भी करने वाला होना चाहिए।
अब आर्थिक बचत का मतलब है कि जैसे कि जो आपके सीजनल फ्रूट्स हैं या फिर वेजिटेबल्स हैं, फल और सब्जियां हैं, अगर आप मौसमी लेते हो तो आपका वो आपको कम दाम में भी मिलता है। उसके अलावा उसके बेनिफिट्स भी ज़्यादा होते हैं क्योंकि वो फ्रेश होते हैं, ताज़े होते हैं, क्योंकि उसी सीजन में वो आते हैं, तो आपको दो दो फायदा मिलता है। एक तो वो फ्रेश होते हैं, ठीक है, उसके बाद उसमें पोषक तत्व भी भरपूर मात्रा में मिलेंगे आपको, और क्योंकि वो फ्रेश हैं, और उसके साथ साथ में आपका जो पैसे है, जो आर्थिक बचत भी होगी, और वो आसानी से मिल भी जाएंगे क्योंकि वो आपके लोकली अवेलेबल होंगे। इसके अलावा अधिकतम पोषक तत्व प्राप्त करने वाले होने चाहिए। जो भी आप आहार तैयार कर रहे हो वो ज्यादा से ज्यादा पोषक तत्व प्रदान करने वाले होने चाहिए। अधिकतम पोषक तत्व प्रदान करना, ये चीजें ध्यान में रखनी है। फिर उसके बाद में जो सिक्स PRINCIPLE है वो है कि प्रत्येक की पसंद और नापसंद के अनुसार होना चाहिए, यानी कि लाइक्स और डिसलाइक्स के अनुसार तैयार करना चाहिए, पसंद और नापसंद के अनुसार होना चाहिए, क्योंकि अगर पसंद नहीं होगा तभी वो नहीं खाएंगे, और नहीं खाएंगे तो फिर उनके न्यूट्रिएंट्स की नीड भी फुलफिल नहीं होगी। उसके बाद में विभिन्न प्रकार के आहार, यानी कि हर दिन एक ही चीजें नहीं बननी चाहिए। उससे क्या होगा कि अगर कितना भी पसंद हो तो वो चीजें आदमी खा करके बोर हो जाता है, ठीक है, एक ही चीज। तो आप डिफरेंट डिफरेंट जो है आहार तैयार कर सकते हो जिससे कि उनका इंटरेस्ट भी बना रहे और उनके न्यूट्रिएंट्स की नीड भी पूरी होती रहे। फिर उसके बाद में भूख को तृप्त करने वाला होना चाहिए, यानी कि जो भी आप आहार दे रहे हो उससे भूख मिट जानी चाहिए। ऐसा नहीं कि खाना खाया और उसके बाद भी भूख नहीं मिटी, तो तृप्त करने वाला होना चाहिए, भूख को सटाइटी वैल्यू देने वाला होना चाहिए। उसके बाद में नौवां है कि लोकल फूड शामिल करना चाहिए, जो कि हमें पहले ही बताया कि लोकल फूड अगर आप शामिल करते हो तो उससे क्या होता है कि आपकी आर्थिक बचत होती है और उसके अलावा आपको फ्रेश मिलता है, न्यूट्रिएंट्स की नीड तो अलग पूरी होती ही है, ठीक है। तो ये नौ हो गया। उसके बाद में एक और बचा हुआ है दसवां, यहीं पर मैं लिख देती हूँ। जो दसवां है वो है स्वास्थ्यवर्धक आहार, यानी कि आपके स्वास्थ्य को बढ़ाने वाला होना चाहिए, इस टाइप का, यानी सिर्फ आपकी न्यूट्रिएंट्स की नीड को ही ना फुलफिल करे, यानी कि पोषक तत्वों को ही बस केवल आपके नीड को ना फुलफिल करे जितनी की आपके वो न्यूट्रिएंट्स की जरूरत है, बल्कि न्यूट्रिएंट्स के अलावा भी जैसे कि आपके फाइबर हैं वो न्यूट्रिएंट्स नहीं है, फाइटोकेमिकल्स हैं वो न्यूट्रिएंट्स नहीं हैं, लेकिन वो हमारे शरीर को स्वस्थ रखने में, हमारे जो है जीवन को उत्तम बनाने में, अच्छा बनाने में, हमारे स्वास्थ्य को बढ़ाने में बहुत ही मदद करते हैं। तो स्वास्थ्यवर्धक आहार भी होना चाहिए, ये भी ध्यान रखना चाहिए। तो ये तो हो गए कि कुछ सिद्धांत जो कि आहार तैयार करते समय ध्यान में रखना चाहिए और हमें पता होना चाहिए। तो इससे भी क्वेश्चंस बनते हैं, तो ये आपको सारे सिद्धांत पता होने चाहिए कि आहार तैयार करते समय कौन-कौन से PRINCIPLE होते हैं। ठीक है, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट पर। अब बात करते हैं हम DIET PLANNING की, कि DIET PLAN कैसे किया जाता है और उसके जो स्टेप्स हैं वो कौन-कौन से हैं, तो ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। DIET PLANNING, ठीक है। तो अब सबसे पहला है, अब देखिए जो DIET PLAN किया जाता है उसमें दो चीजें हैं। DIET PLAN करते समय हम दो मेथड का यूज कर सकते हैं। एक तो हम एक्सचेंज लिस्ट की मदद से DIET PLAN कर सकते हैं। एक्सचेंज लिस्ट, ये मैं आपको दिखा दूँगी कि एक्सचेंज लिस्ट कैसे होती है, क्योंकि जो एक्सचेंज लिस्ट होती है उसमें सर्विंग साइज दिया होता है और कुछ जैसे ग्रुप्स होते हैं कि जिन ग्रुप में जो है समान कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट पाया जा रहा है तो उनको एक ग्रुप में कर दिया जाता है। तो इस तरीके से अलग-अलग ग्रुप्स बना दिए जाते हैं, तो वो एक्सचेंज लिस्ट से DIET PLAN करना बहुत ही आसान हो जाता है। ठीक है, एक तो एक्सचेंज लिस्ट से DIET PLAN किया जाता है और दूसरा है कंपोजिशन टेबल से। कंपोजिशन टेबल का मतलब है कि इसमें जो है पर 100 ग्राम आपके खाद्य पदार्थों में जो न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स है, फैट है, विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, तो पर 100 ग्राम में वो दिया होता है कि पर 100 ग्राम में कितना कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, मिनरल हर एक पदार्थ का दिया होता है। तो आपको सिर्फ उसमें से देखना होता है, 100 ग्राम में दिया होता है और जितने ग्राम आपको चाहिए वो आप कैलकुलेशन करके निकाल लेते हो और जो है आप DIET PLAN कर देते हो। लेकिन जो एक्सचेंज लिस्ट है वो ज़्यादा इजी पड़ता है। तो हम यहाँ पर जो डिस्कस करेंगे वह जनरली जो यूज़ किया जाता है DIET PLAN के लिए, जो डाइटिशियन यूज़ करते हैं तो वो एक्सचेंज लिस्ट का ही यूज़ करते हैं, क्योंकि बहुत आसान होता है और इसमें टाइम भी कम लगता है। तो चलिए, जो पहला स्टेप है इसमें, फर्स्ट स्टेप है, उसमें क्या करते हैं कि सबसे पहले आप एक्सचेंज लिस्ट अपनी तैयार करोगे, यानी कि अपने पास पहले एक्सचेंज लिस्ट रखोगे। ठीक है, ये हो गया। उसके बाद में जो दूसरा स्टेप है, उसमें क्या करना है कि अब आप सैंपल मेन्यू तैयार करोगे, सैंपल मेन्यू तैयार करोगे। सैंपल मेन्यू का मतलब है कि जैसे कि ब्रेकफास्ट में क्या देना है ये आप लिखोगे, ब्रेकफास्ट, लंच, स्नैक्स, डिनर, ठीक है, जो मेन चार हैं। तो इस तरीके से सैंपल मेन्यू में आप ब्रेकफास्ट में आपको क्या देना है, लंच में क्या देना है, स्नैक्स में देना है, यानी कि टी टाइम पर क्या देना है और डिनर में क्या देना है, ये सारी चीजें आप नोट डाउन कर लोगे। तो ये आपका स्टेप टू हो जाएगा। अब उसके बाद में जो आपका स्टेप थ्री है, स्टेप थ्री, स्टेप थ्री, ठीक है। अब इसमें क्या जाएगा, स्टेप थ्री में क्या करना है कि फूड प्लान करना है। अभी आपने सैंपल तैयार कर लिया कि आपको देना क्या-क्या है, ठीक है। अब फूड की प्लानिंग करनी है, यानी कि आहार योजना बनानी है। फूड प्लानिंग में यानी कि आहार की योजना बनानी है। अब इसमें आप क्या करोगे, सैंपल मेन्यू आपने तैयार कर लिया है। अब इसमें आपको, मैं यहाँ पर आपको चार्ट बना करके दिखा देती हूँ कि इसमें क्या-क्या चीजें आएंगी, ठीक है। आपको क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल भी आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगी। तो बहुत ही ध्यान से देखिएगा जो भी हम बता रहे हैं यहाँ पर। इसे आप डाइट प्लान भी कर सकते हो आसानी से, ठीक है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है। हम यहाँ पर सिर्फ आपको समझाने के लिए सब, अ, बनाकर दिखा रहे हैं, जिससे कि आपका बिल्कुल क्लियर रहे। तो पहले में यहाँ पर आपका FOOD GROUPS लिखोगे आप, ये डाइट प्लान करने का तरीका हम बता रहे हैं। यहाँ पर आप FOOD GROUPS लिखोगे, यानी कि जैसे कि हमने FOOD GROUPS के बारे में बताया कि पहला FOOD GROUP है उसमें आ, अनाज आ रहा है, मोटा अनाज आ रहा है, दाल आ रहा है, फिर दूसरे में फल और सब्जियां आ रही हैं, तीसरे में, चौथे में। तो ऐसे आप अलग-अलग FOOD GROUPS को यहाँ पर लिखोगे, ठीक है। और यहाँ पर हो जाएगा number of exchange, number of exchange ठीक है, तो यहाँ पर आपके जो नंबर ऑफ एक्सचेंज होंगे, यानी कि टोटल नंबर ऑफ एक्सचेंज, जैसे कि आपने अनाज का कितना एक्सचेंज दिया है, एक दो तीन चार कितना दिया हुआ है, उसके बाद में दाल का कितना एक्सचेंज दिया हुआ है। एक्सचेंज का मतलब है आपका सर्विंग साइज, यानी कि एक बार आप जो सर्व कर रहे हो, जैसे कि मान लीजिए कि एक रोटी है तो आपकी वो एक सर्विंग साइज हो गई, ठीक है। फिर अगर आप दो रोटी दे रहे हो तो वो दो सर्विंग हो गई। तो इसी तरीके से आप दाल दे रहे हो तो एक मीडियम कटोरी आप दाल दे रहे हो तो वो आपकी एक सर्विंग हो गई। तो इस तरीके से हर एक का जो है अलग-अलग अमाउंट होता है, ठीक है। वो चीज मैं आपको दिखा दूंगी चार्ट के माध्यम से, आप समझ जाओगे। तो सर्विंग साइज को ही एक्सचेंज कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ एक्सचेंज आप लिखोगे। उसके बाद में अब टोटल नंबर ऑफ एक्सचेंज में से आपको कितनी एलर्जी एनर्जी मिल रही है, कितनी प्रोटीन मिल रही है, पहले ही आप कैलकुलेट कर लोगे, और कितना फैट मिल रहा है और कितना कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ स्टार्टिंग में ही आप सारा कैलकुलेट कर लोगे, जितना यहाँ पर, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर अनाज, मोटा अनाज और दाल, ये पहला हमारा है खाद्य समूह, ठीक है। तो अब आपने अनाज में जैसे कि गेहूं की रोटी दी हुई है, दो रोटी दी हुई है, तो यहाँ पर वो दो एक्सचेंज तो आपका रोटी का हो जाएगा, ठीक है। अब दो रोटी तो आप मान लीजिए कि दोपहर में आपने दिया है, दो रोटी दोपहर में दी, दो रोटी डिनर में दी, तो आपकी चार रोटी हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर दो ना होकर के आपका चार रोटी, चार सर्विंग तो उसकी हो गई आ, रोटी की, ठीक है। ये अनाज में आ गया। मोटे अनाज में का मतलब है जैसे कि रागी, ज्वार, बाजरा, ये सारी चीजें आती है। मान लिया आपने मोटे अनाज में कुछ भी नहीं दिया, उसको छोड़ दीजिए, ठीक है। अब दाल में आपने दोपहर में भी दाल दिया हुआ है, रात में भी दाल दिया हुआ है, तो दो सर्विंग उसकी हो गई, ठीक है, यानी कि एक बाउल आपकी एक सर्विंग हो गई। तो यहाँ पर टोटल कितना हो गया, चार और दो मिलाकर के आपकी टोटल सर्विंग छह हो गई। तो यहाँ पर आप जो पहले खाद्य समूह की टोटल सर्विंग लिखोगे, एक्सचेंज लिखोगे, वो आपका हो जाएगा छह, ठीक है। ये छह सर्विंग हो गई। अब जो एक्सचेंज लिस्ट है आप वहां से देखोगे कि छह एक्सचेंज का, यानी कि जो अनाज का आपने चार एक्सचेंज दिया हुआ है उसमें कितना एनर्जी है, कितना प्रोटीन है, कितना फैट है, कार्बोहाइड्रेट है, तो वो आपको मिल जाएगा। वो पर्टिकुलर जैसा मैंने बताया कि उसमें ग्रुप बना करके दिया जाता है और जो है आपको उसमें अलग-अलग नहीं देखना पड़ेगा कि हाँ गेहूं के लिए अलग देखना पड़ रहा है, चावल के लिए अलग देखना पड़ रहा है, तो ऐसा नहीं है, वो एक ग्रुप का एक साथ दिया होता है। तो आप वहां पर देख लोगे कि कितनी एनर्जी मिल रही है, कितनी प्रोटीन मिल रही है, कितना फैट मिल रहा है, कितना कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है। तो इस तरीके से आप जो है सारे खाद्य समूह यहाँ पर लिखोगे, टोटल एक्सचेंज यहाँ पर लिखोगे और उसके बाद में उसमें एनर्जी, प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट कितना है और यहाँ पर आप जो है काउंट कर लोगे कि टोटल कितना आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर आपका टोटल हो जाएगा कि कितना आ रहा है। यहाँ पर टोटल एक्सचेंज आ जाएगा, ठीक है, ये यहाँ पर आपका टोटल एक्सचेंज आ जाएगा और यहाँ पर आपकी total energy, total protein, fat और कार्बोहाइड्रेट यहाँ पर आपका आ जाएगा। अब चूँकि जब भी आप डाइट प्लान करते हो तो उसके पहले आपको एनर्जी, फैट और कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन, ये सारी चीजें आपको निकालनी होती है। या तो आप जो है आरडीए टेबल से देख सकते हो कि कितनी एनर्जी, कितनी प्रोटीन, कितना फैट दिया जा रहा है। अगर किसी ऐसे ग्रुप का दिया हुआ है कि मान लीजिए सेडेंट्री मैन का दे दिया गया, सेडेंट्री वुमेन का दे दिया गया, तो आपको आरडीए से पता चल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हो। अदरवाइज मान लीजिए कोई डिजीज पर्सन का दे दिया है तो वो आपको चूँकि आरडीए से तो नहीं मिलेगा, तो वहाँ पर एक नॉर्मल पर्सन का दिया हुआ है, आप वो देख सकते हो। फिर उसके बाद में आप जो है उसके बेसिस पर आप एनर्जी निकाल सकते हो, प्रोटीन निकाल सकते हो, फैट निकाल सकते हो और कार्बोहाइड्रेट निकाल सकते हो। अब ये कैसे निकाला जाता है ये मैं आपको नेक्स्ट क्लास में कैलकुलेट करके दिखा दूँगी कि किस तरीके से एनर्जी, प्रोटीन, फैट और कार्बोहाइड्रेट आप कैलकुलेट कर सकते हो। ठीक है, चलिए उसके, उसको मैं नेक्स्ट क्लास में बताऊँगी आपको। तो ये स्टेप थ्री था। अब उसके बाद में आ जाएगा स्टेप फोर। तो अब जो है हम बात करेंगे यहाँ पर स्टेप फोर की। स्टेप फोर, एक मिनट में काफी ये, ठीक है। तो स्टेप फोर में क्या चीजें आएँगी, इसमें आ जाएगा आपका मील पैटर्न। मील जो भी आप मील दे रहे हो, जो आपने सैंपल तैयार किया होता है, उसका तरीका क्या है, पैटर्न क्या है देने का। तो अब जैसे कि आपने पहले टोटल नंबर ऑफ एक्सचेंज लिया हुआ था, अब इसको आप यहाँ पर डिवाइड करोगे, ठीक है। देखिए कैसे डिवाइड करेंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा आप ये क्या। अगर फर्दर अगर आप कभी डाइटिशियन वगैरह अगर बनना चाह रहे हो तो उसमें भी ये आपको हेल्पफुल होगा कि किस तरीके से डाइट प्लान करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए, तो ये आपका हेल्प करेगा। और ये चूँकि अब एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है, ये सारी चीज़ें भी अब पूछने लगा है, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा इसको। अब इसमें क्या है, स्टेप फोर में इसमें भी आप FOOD GROUPS लिखोगे, जैसे उसमें पहले में लिखा था, FOOD GROUPS आ जाएँगे यहाँ पर। और जो अभी इसके पहले आपने टोटल नंबर ऑफ एक्सचेंजेस लिए थे, अब यहाँ पर नंबर ऑफ एक्सचेंज आ जाएगा, ठीक है, नंबर ऑफ एक्सचेंज का मतलब है पहले आपने टोटल नंबर ऑफ एक्सचेंज लिए थे हर एक ग्रुप का। अब यहाँ पर आप क्या करोगे, इसमें आप ब्रेकफास्ट में आपने कितना एक्सचेंज दिया है, ठीक है। अब इसको ब्रेकफास्ट, लंच, स्नैक्स और डिनर में आप इसको डिवाइड कर दोगे। पहले आपने टोटल नंबर ऑफ एक्सचेंज लिख लिया था, अब यहाँ पर आपने ब्रेकफास्ट में कितना जो है टोटल दिया हुआ है एक्सचेंज ग्रुप के हिसाब से, FOOD GROUPS जो यहाँ पर चारों हैं उसके हिसाब से आपको यहाँ पर देना होगा। यानी कि पहले FOOD GROUP में आपने ब्रेकफास्ट में कितना जो है एक्सचेंज दिया है, लंच में कितना दिया, स्नैक्स में कितना दिया, डिनर में कितना दिया, फिर दूसरे के हिसाब से कितना दिया, इसी तरीके से आपका तीसरे और चौथे में ब्रेकफास्ट, लंच, स्नैक्स और डिनर, डिनर में आपको टोटल एक्सचेंज को यहाँ पर डिवाइड कर देना है। ठीक है, मील पैटर्न यानी कि अब जो मील आप प्रदान कर रहे हो, उनको दे रहे हो, उसका तरीका क्या है, यानी कि आप उसको ब्रेकफास्ट, लंच और स्नैक्स और डिनर में इसमें डिवाइड कर दोगे। इसके बाद में आ जाएगा, इसके बाद में आप क्या करोगे, स्टेप फोर हो गया, अब आ जाएगा स्टेप फाइव। क्योंकि ये हमारे सिलेबस में है कि आहार तैयार करना, आहार योजना है, तो आहार योजना में आपको पता होना चाहिए कि DIET प्लान करते समय हम कौन-कौन से स्टेप को फॉलो करेंगे। ठीक है, अब आपका आ जाएगा मील प्लान, ये आ जाएगा आपका मील प्लान। ठीक है, अब मील प्लान में आपका ये कह सकते हो ये आपका लास्ट स्टेप है। ठीक है, ये आपका लास्ट स्टेप है, तो ये आप देख लो, ये लास्ट स्टेप है, ये आपका खत्म हो जाएगा कि हाँ किस तरीके से प्लान करते हैं। दो, तीन, चार और पाँच। ओके, अब इसमें आपको यहाँ पर रहेगा आपका मील टाइम। मील टाइम का मतलब है ब्रेकफास्ट, लंच, स्नैक्स और डिनर, ये आपका मील टाइम हो गया। उसके बाद में अब यहाँ पर आपका आ जाएगा मेन्यू, जो कि आपने सैंपल मेन्यू में लिखा हुआ था। मेन्यू में मतलब को जो जो डिश आपने दी हुई है, ब्रेकफास्ट में क्या दिया, मान लिया ब्रेकफास्ट में आपने कुछ तैयार किया हुआ है, कोई रेसिपी डिश बनाई हुई है, पोहा दिया हुआ है, दलिया दिया हुआ है, या फिर रोटी सब्जी, पराठा सब्जी या स्टफ्ड पराठा, जो भी आपने बनाया हुआ है, ब्रेकफास्ट, लंच, स्नैक्स और डिनर। यहाँ पर आपको मेन्यू लिखना है।
फिर इसके बाद में यहाँ पर इंग्रेडिएंट्स, उसमें क्या-क्या चीजें पड़ी हुई हैं, क्या-क्या चीजें आपने उसमें सामग्री डाली हुई है, वो यहाँ पर इंग्रेडिएंट्स लिखना होगा। आपने मान लीजिए यहाँ पर ब्रेकफास्ट में पोहा दिया है, पोहा और चाय दिया है, ठीक है। अब पोहे में क्या-क्या चीजें इंग्रेडिएंट्स, जैसे कि चूरा हो गया, आपने प्याज डाला है और टमाटर डाला है, ठीक है, यानी कि जो जैसे अब नमक हम इसमें इंक्लूड नहीं करेंगे, ठीक है, नमक क्योंकि पिंच भर डालते हैं तो नमक हम नहीं इंक्लूड करेंगे। हाँ, लेकिन तेल और चीनी इसको हम काउंट करते हैं, ठीक है। लेकिन जैसा कि इन्होंने जो अभी प्रेजेंट का खाद्य समूह बताया हुआ है तो उसमें उन्होंने तेल को तो दिया हुआ है, लेकिन शुगर का कहीं भी इंक्लूड नहीं किया हुआ है। तो आप जो है शुगर को लेकिन इंक्लूड कर सकते हो, क्योंकि शुगर जो है आपको एनर्जी तो देती ही है, ठीक है। तो ये हो गया। अब यहाँ पर चाय में आपने दूध डाला है, उसमें चीनी आ जाएगी, ठीक है। चाय पत्ती का तो नहीं आप काउंट कर सकते हो, तो दूध और चीनी, ओके, ये चीजें आ जाएँगी। फिर इसके बाद में इंग्रेडिएंट्स हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको FOOD GROUPS लिखना है, वो किस FOOD GROUP में आ रहा है वो चीजें आप यहाँ पर लिखोगे। इसके बाद में यहाँ पर नंबर ऑफ एक्सचेंज लिखोगे, ठीक है। और यहाँ पर आप जो है लिखोगे अप्रोक्सीमेट उसका अमाउंट, ठीक है। जैसे कि अब एक रोटी होती है तो एक रोटी लगभग कह सकते हो 25 से 30 ग्राम की होती है। अब ये डिपेंड करता है कि जो है रोटी कैसी है, हल्की है, मोटी है, लेकिन एक जो कॉमन होता है वो आपका 25 से 30 ग्राम की एक रोटी होती है। तो यहाँ पर वो अमाउंट लिखना होता है, क्योंकि यहाँ पर तो आपकी सर्विंग साइज लिखी हुई है, ठीक है, एक्सचेंज लिखा हुआ है, लेकिन अब वो कितने ग्राम का है वो अप्रॉक्स अमाउंट, यहाँ पर देखिएगा अप्रॉक्स लिखा हुआ है, क्योंकि एग्जैक्ट हम नहीं बता सकते हैं, तो अप्रॉक्स अमाउंट यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो ये आपका लास्ट है। तो अब ये इसलिए इजी है कि जो सबसे पहला वाला हमारा स्टेप था, अगर आपने ध्यान दिया होगा, हाँ, ये जो आपका पहला वाला, पहला नहीं कह सकते, मतलब स्टेप जो थ्री था फूड प्लान का, आहार योजना का, तो आपने यहीं पर ही total number of exchange count कर लिए, ठीक है, और आपने यहीं यहाँ पर टोटल एनर्जी, प्रोटीन, फैट सब कुछ निकाल लिया। अब फर्दर क्या है, जो आगे के स्टेप हैं उसमें क्या करना है, सब कुछ आपने यहाँ पर कैलकुलेट कर लिया पहले ही, अब बस केवल आगे आपको उसको डिवाइड करके लिख देना है। तो इस वजह से ये आसान पड़ता है, ईजी होता है, ठीक है। और लास्ट में फिर एक चीज और आती है कि ये जो आपका तो प्लान तो हो गया, कंप्लीट हो गया। इसके बाद में अब यहाँ पर लास्ट में आ जाता है कंक्लूजन। कंक्लूजन।
अब कंक्लूजन में क्या होता है ये मैं बता देती हूँ। लास्ट में यहाँ पर ये चीज लिखना होता है जब आप डाइट प्लान करते हो, जिससे आपको पता होगा कि कितना डिफरेंस आया है, तो इसके लिए आपको ये चीज लिखनी पड़ती है। यहाँ पर आपका एनर्जी, ठीक है, जो कि आपकी किलो कैलोरी में रहेगी, प्रोटीन हो गया, ये ग्राम में हो जाएगा, ये फैट हो गया, ये भी आपका ग्राम में हो गया, ठीक है, और यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट जो ये भी आपका ग्राम में हो गया, ठीक है, तो ये हो गया। अब यहाँ पर आप आरडीए की वैल्यू लिखोगे, मतलब आरडीए के अकॉर्डिंग कितनी एनर्जी, प्रोटीन, फैट और कार्बोहाइड्रेट चाहिए थी, यानी कि आपने जितनी कैलकुलेट की थी स्टार्टिंग में, ठीक है, आरडीए के हिसाब से उसी बेसिस पर आप करोगे कि जो स्टैंडर्ड है उसके अकॉर्डिंग ही आप कैलकुलेट करोगे, तो वो चीज आप यहाँ पर लिखोगे जो आरडीए के हिसाब से है, ठीक है। अब यहाँ पर कैलकुलेटेड यानी कि जो आपने पूरा डाइट प्लान किया, डाइट प्लान करने के बाद में लास्ट में आपने जो कैलकुलेट किया हुआ है, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, आरडीए के अकॉर्डिंग जितना देना था हमें एग्जैक्ट, जैसे आपने जो पहले कैलकुलेट किया था कि हाँ हमें इतनी आरडीए के हिसाब से इतनी एनर्जी, प्रोटीन, फैट और कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए। उसके बाद में जब आपने डाइट प्लान किया तो अब जरूरी नहीं कि एग्जैक्ट एनर्जी मिले आपको, प्रोटीन, फैट और कार्बोहाइड्रेट मिले, थोड़ा बहुत डिफरेंस आ जाता है कि जैसे एनर्जी है तो एनर्जी में क्या कर सकते हैं हम कि एनर्जी में आपका प्लस या माइनस हंड्रेड इतना हम फ्लक्चुएट कर सकता है, यानी इतना डिफरेंस आ सकता है, प्लस हंड्रेड या माइनस हंड्रेड आप कर सकते हो, और या फिर इससे कम अगर जितना, इससे कम अगर चाहो तो कर सकते हो तो और बेटर है अगर डिफरेंस ना आए तो, लेकिन मैक्सिमम जो है प्लस माइनस हंड्रेड कर सकते हैं। प्रोटीन में आपका प्लस और माइनस पाँच हो सकता है, और फैट और कार्बोहाइड्रेट में तो फिलहाल हाँ कार्बोहाइड्रेट में भी लगभग जो है फिफ्टी अराउंड दस बीस या पचास इतना थोड़ा बहुत डिफरेंस चल जाता है, ठीक है, लेकिन एनर्जी और प्रोटीन में इतना हो जाता है, आप कर सकते हो। अब यहाँ पर आप लिखते हो डिफरेंस कितना आया है, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए आपने जो एनर्जी काउंट किया था वो था आपका पंद्रह सौ, आपका आया है यहाँ पर तेरह सौ, ठीक है, तो यहाँ पर आपका डिफरेंस कितना आ गया दो सौ का।
इसी तरीके से आपको यहाँ पर प्रोटीन, फैट और कार्बोहाइड्रेट का भी लिखना होगा। ये हमारा लास्ट का कंक्लूजन होगा है, जिससे कि हमें पता चलेगा कि कितना डिफरेंस आया है, कितना हमने कैलकुलेट किया था, ठीक है, कितना आरडीए के हिसाब से था और कितना हमने कैलकुलेट किया जो कि आया है हमारे, जो हमने मील उनको प्रोवाइड की है उससे कितना एनर्जी, प्रोटीन, फैट और कार्बोहाइड्रेट मिला है और कितना डिफरेंस आया है। तो ये आपका हो गया डाइट प्लान। ओके, अब जो एनर्जी, फैट, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट निकाला जाता है, अगर मान लीजिए आपको कुछ भी नहीं पता है तो किस तरीके से हम इसको काउंट कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, तो वो चीज़ भी मैं आपको कल अच्छे से आपको समझा दूँगी, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में आपको डिटेल में काउंट करके बताऊँगी किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है। चलिए ये हो गया। अब जो है एक चीज हम और यहाँ पर पढ़ लेते हैं कि थेरापेटिक डाइट्स क्या होता है। थेरापेटिक, इसका हम बस केवल CLASSIFICATION बता देंगे, इसके बाद में जो इसका डिटेल है वो आपको हम नेक्स्ट क्लास में ही आप शुरू करेंगे पढ़ाना। अभी हम सिर्फ यहाँ पर CLASSIFICATION बता देते हैं कि थेरापेटिक डाइट्स के बारे में। इसको बोलते हैं उपचारात्मक आहार। अब चूंकि आप में जो दिया गया है, जो सिलेबस दिया गया है, उसमें कहीं भी इसको एज अ थेरापेटिक डाइट ऐसा इंक्लूड नहीं किया गया है, लेकिन आहार योजना में ही आपका ये आ जाता है, क्योंकि आहार योजना में अब जो है किस टाइप के हमने आहार योजना तो बता दी, आप क्या PRINCIPLE क्या ध्यान में रखोगे और किस तरीके से आप डाइट प्लान करोगे, लेकिन आहार के प्रकार में ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो ये आता है, इसी के अंदर में आ जाता है टॉपिक, तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि आहार किस किस टाइप्स के आहार होते हैं, तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ डाइट होती है, तो वो हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। हम CLASSIFICATION आज बताते हैं आपको, फिर इसके बाद में इसका जो डिटेल डिस्कशन है वो हम फर्दर वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। चलिए, तो ये है आहार की कौन-कौन से प्रकार होते हैं। अब देखिए, जो उपचारात्मक आहार है या फिर जो थेरेपेटिक डाइट है उसमें डिफरेंस क्या है। एक तो आपका सामान्य आहार होता है जो कि हम नॉर्मली ले रहे हैं, ठीक है। अब उसमें हमें ध्यान क्या रखना है सामान्य आहार में कि सामान्य आहार में हम जो है अपने उसके हिसाब से जो भी आरडीए है, ठीक है, जो भी हम एक्टिविटी कर रहे हैं, हमारी फिजिकल एक्टिविटी और जो आरडीए है, इन सबको ध्यान में रखते हुए सारे खाद्य समूह से होना चाहिए। जो भी हम डाइट ले रहे हैं वो सारे खाद्य समूह को इंक्लूड करना चाहिए, सारे खाद्य समूह से आपके भोजन जो फूड्स आप ले रहे हो वो होने चाहिए।
आपकी सारी पोषक तत्वों को फुलफिल करना, करने वाला होना चाहिए और आरडीए के अनुसार होना चाहिए। तो ये सामान्य आहार में होता है। लेकिन जो उपचारात्मक आहार होता है यानी कि जो थेरेपेटिक डाइट होती है वो स्पेशली आपके डिजीज्ड कंडीशन में दी जाती है। यानी कि जब भी कोई किसी पेशेंट को कोई बीमारी हो जाती है, जैसे मान लीजिए डायबिटीज हो गया या फिर कोई हार्ट की प्रॉब्लम हो गई या फिर फीवर हो गया, तो मतलब ऐसा कुछ कोई रोग हो गया या फिर कोई इन्फेक्शन हो गया जिस टाइम पर कि हमें उसमें फिर उनको उपचारात्मक आहार दिया जाता है, यानी कि उनकी जो बॉडी है वो जल्दी से वो सही हो जाए, वो जल्दी से स्वस्थ हो जाएं। उनके स्वस्थ होने के लिए हमें जो डाइट देते हैं, हम आहार देते हैं, उसमें मॉडिफिकेशन करना पड़ता है। कुछ चीज़ें हमें उसमें इंक्लूड करनी पड़ती हैं और कुछ चीज़ों को उसमें से हमें निकालना पड़ता है। कहीं पर हाई कैलोरी देनी होती है, कहीं लो कैलोरी देनी होती है, कहीं हाई प्रोटीन देना होता है, कहीं लो प्रोटीन देना होता है। तो ये चीज़ आपका थेरापेटिक डाइट में आ जाता है, यानी कि उपचारात्मक आहार में आ जाता है। उपचारात्मक आहार का मतलब है कि ऐसा आहार दो जिससे कि रोगी का उपचार हो सके, ठीक है, उपचार हो सके यानी कि उनका देखभाल हो, उनका स्व-, स्वास्थ्य जो है वो अच्छा हो जाए जल्दी से जल्दी। तो चलिए, तो आहार के प्रकार में आ जाता है। हम अगर अस्पताल के आहार की बात करें, अस्पताल सामान्य आहार के बारे में हमने बता दिया, ठीक है। तो उपचारात्मक आहार को हम यहाँ पर, अ, उसका CLASSIFICATION कर रहे हैं। तो उसमें सबसे पहला होता है आपका हॉस्पिटल डाइट। अब हॉस्पिटल डाइट में कौन-कौन सी डाइट आएगी वही चीजें हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। हॉस्पिटल डाइट इसमें दो है आपका, एक तो सामान्य और नियमित आहार, सामान्य या फिर आप कह सकते हो नियमित आहार, ठीक है। ये हो गया सामान्य या फिर नियमित आहार, यानी कि नॉर्मल या फिर रेगुलर डाइट, नॉर्मल और रेगुलर डाइट, ये हो गया। दूसरा है आपका संशोधित आहार, संशोधित आहार यानी कि इसको हम इंग्लिश में कहेंगे मॉडिफाइड डाइट।
मॉडिफाइड डाइट, ठीक है। तो जो हॉस्पिटल डाइट थी यानी कि जो अस्पताल का आहार है वो दो तरीके का होता है आपका, या तो एक सामान्य और नियमित आहार होता है और या तो फिर वो संशोधित आहार होता है। अब सामान्य आहार और क्या होता है, संशोधित आहार क्या होता है, ठीक है, तो ये चीजें हम कल डिस्कस करेंगे, आज सिर्फ हम आपको CLASSIFICATION बता रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया। अब जो यहाँ पर मॉडिफाइड डाइट है, संशोधित आहार है, सामान्य आहार तो हो गया, इसमें अब कोई CLASSIFICATION नहीं है, लेकिन जो ये मॉडिफाइड डाइट है इसको भी फर्दर क्लासीफाई किया गया है। संशोधित, ठीक है, अब संशोधित आहार को फर्दर क्लासीफाई किया गया है, मॉडिफाइड डाइट है ये। अब इसमें आपका आ जाएगा, इसमें भी दो टाइप के हो जाएंगे आपके। पहला है तरल आहार, तरल आहार जिसे कि हम कहेंगे लिक्विड डाइट। ये सब जिसका जो हम डिटेल में डिस्कशन कल करेंगे पूरा, कि डिटेल में ये क्या-क्या होता है, इसके अंदर कौन-कौन से खाद्य पदार्थ आएंगे, वो सारी चीजें हम कल डिस्कस करेंगे। और दूसरा है आपका इसमें नरम आहार आ जाता है, यानी कि सॉफ्ट डाइट, ठीक है। अब जो तरल आहार है इसमें भी आपका दो टाइप का है, एक तो है आपका स्पष्ट, स्पष्ट तरल, तरल आहार जिसे कि हम इंग्लिश में कहते हैं क्लियर लिक्विड डाइट, ठीक है। और दूसरा है आपका पूर्ण तरल आहार, पूर्ण तरल आहार। अब ये जो मैं बता रही हूं इसमें पूछ लिया जाता है कि पूर्ण तरल आहार में कौन-कौन से भोज्य पदार्थ आएंगे, क्लियर लिक्विड डाइट में कौन-कौन से खाद्य पदार्थ आएंगे, ये भी क्वेश्चंस आते हैं। आप अगर प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन उठा करके देखो तो आपको इससे भी क्वेश्चन कई सारे मिलेंगे, ठीक है। तो इसलिए इसको पढ़ाना बहुत जरूरी था। तो अब आपका सामान्य तो हो गया, अब जो मॉडिफाइड डाइट है उसमें आपके दो टाइप्स के हैं यहाँ पर, तरल और नरम आहार। और तरल आहार में भी दो है आपकी, एक तो क्लियर लिक्विड डाइट हो गया और दूसरा आपका हो गया फुल लिक्विड डाइट। अब इसको हम डिटेल में नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक, मतलब जो आपका नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम डिस्कस करेंगे कि इसमें कितनी कितनी कैलोरीज आएंगी, प्रोटीन आएगा, कितना फैट होगा, ठीक है। तरल आहार में कौन-कौन से खाद्य पदार्थ आएंगे, स्पष्ट में कौन सा आएगा, पूर्ण तरल आहार में कौन-कौन सा आएगा, ठीक है। और ये किन-किन पेशेंट को दिया जाता है, किस प्रकार के रोग में इन खाद्य पदार्थों को दिया जाता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जरूर इसको देखिएगा। नेक्स्ट क्लास में हम इसका डिस्कशन करेंगे अच्छे से, मतलब इस पर जो है, आ, पूरा डिटेल में इसको हम पढ़ेंगे।
ओके, तो चलिए फिर आप क्लास को हम यहीं पर जो है इसका एंड करते हैं। ओके, तो अगर एक बार मैं फिर से ये कहूँगी कि जितने भी अगर आपने जो प्रीवियस वीडियोस मेरे नहीं देखे हुए हैं तो ज़रूर देख लीजिए, जिससे कि आपको जो खाद्य समूह है बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। बैलेंस डाइट क्या है, खाद्य समूह क्या है, जो स्टार्टिंग में है उसमें बहुत सारी चीज़ें हमने जो है बताई हुई हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं वो चीज़ें। तो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो चलिए फिर, okay, thank you so much. अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना ना भूलें और लाइक ज़रूर करिए हमारे वीडियोस को, क्योंकि व्यूज़ बहुत सारे मिलते हैं लेकिन लाइक्स बहुत कम मिलते हैं। तो अगर आपको पसंद आ रहा है हमारा वीडियो तो लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर करें। Okay, thank you so much.